हाय एवरीवन, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं IAS 2015 paper 1 of botany. अब इसका पहला क्वेश्चन है role of microbes in soil nutrient cycle. Soil nutrient cycle में माइक्रोब्स का क्या रोल होता है? अब यहाँ पर कई टाइप के माइक्रोब्स हमें देखने को मिलते हैं। माइक्रोब्स की कैटेगरी में हम लोग रखते हैं बैक्टीरिया, वायरसेस, माइकोप्लाज्म, वायरॉइड्स, प्रायॉन्स और एक्सेट्रा। लेकिन यहाँ पर ऐसे माइक्रोब्स की बात करी जा रही है जो कि सॉइल में न्यूट्रिएंट साइकिल को चलने देते हैं। It means nutrient की एक साइकिल बना के रखते हैं सॉइल, ताकि सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ रही रहे। तो यहाँ पर जब भी सॉइल के माइक्रोब्स की बात करी जाएगी जो कि न्यूट्रिएंट्स में हेल्प करेंगे, तो उनका डायरेक्ट असर किस पे होगा? यहाँ पर न्यूट्रिएंट्स का डायरेक्ट असर होगा उस सॉइल की फर्टिलिटी से। अब यहाँ पर फर्टिलिटी की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर 90% जो फर्टिलिटी को मेंटेन करने का काम है वो करते हैं बैक्टीरिया। अब इन बैक्टीरिया में भी कई टाइप के बैक्टीरियाज होते हैं जो कि डिफरेंट डिफरेंट काम करते हैं। तो बैक्टीरिया में जो सबसे प्राइम काम है जो कि सॉइल की फर्टिलिटी को मेंटेन रखता है, that is nitrogen fixation. Nitrogen को फिक्स करने का जो काम है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी सॉइल की फर्टिलिटी को मेंटेन करने के लिए। तो यहाँ पर कई टाइप के हमें बैक्टीरिया देखने को मिले हैं जिसका डिफरेंट डिफरेंट काम है इन सॉइल न्यूट्रिएंट साइकिल। अब अगर हम सॉइल न्यूट्रिएंट साइकिल की बात करें तो एक साइकिल हमारे दिमाग में आती है, that is atmosphere में कुछ नाइट्रोजन होगा, ऑब्वियस सी बात है। इसके बाद प्लांट्स में कुछ होगा, then इसके बाद सॉइल में कुछ होगा। अब इसकी साइकिल को मेंटेन करने के लिए माइक्रोब्स कहां पर काम आ रहे हैं वो हम देखते हैं। अगर प्लांट जो है वो डेड हो जाता है तो वो as a dead plant soil में रहेगा, लेकिन उसके नाइट्रोजन को ब्रेक करके इन बेसिक फॉर्म में लाने का काम कौन करेगा? बैक्टीरिया। जो एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन है उसको सॉइल में कंबाइन करने का काम कौन करेगा? बैक्टीरिया। जो डिफरेंट फॉर्म ऑफ नाइट्रोजन मिल रहे हैं उसको बेसिक फॉर्म में लाने के लिए जो कि प्लांट्स के द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया जाए उसका काम कौन करेगा? बैक्टीरिया। तो यहां पर हमें क्या साइकिल दिखी? प्लांट डेड हुआ, एटमॉस्फेयर से जो नाइट्रोजन आई उन सबको बैक्टीरिया ने फिक्स किया, सॉइल में मिलाया, then इसके बाद सॉइल में दूसरे बैक्टीरिया ने उसे इस लायक बनाया कि दोबारा से वो प्लांट्स में एब्जॉर्ब कर लिया जाए। तो कुल मिला के यहां पर जो पूरी साइकिल को मेंटेन करने का काम है वो कौन कर रहा है? बैक्टीरिया।
तो यहां पर हम डिफरेंट बैक्टीरियाज के बारे में पढ़ेंगे जो कि हेल्प करते हैं इस साइकिल को मेंटेन रखने के लिए। पहला बैक्टीरिया है that is ammonifying bacteria. Ammonifying bacteria का क्या काम होता है? जितना भी plant dead, animal dead matter है उसको हाइड्रोलाइज करता है किसमें? Ammonia acid and organic nitrogenase basis में। तो जितना भी डेड प्लांट और एनिमल का जो प्रोटीन है उसको ब्रेक डाउन किया बाय हाइड्रोलिसिस और किसमें कन्वर्ट किया गया? एमिनो एसिड में और ऑर्गेनिक नाइट्रोजनस बेस में। Then इसके बाद जो एमिनोफाइंग बैक्टीरिया है वो क्या करता है, ये जो एमिनो एसिड है उसको कन्वर्ट करता है इन अमोनिया। अब ये जो अमोनिया है वो कंबाइन होता है वाटर के साथ और कार्बन डाइऑक्साइड के साथ, जिसके बाद ये आराम से एब्जॉर्ब कर लिया जाता है प्लांट्स के द्वारा। तो यहाँ पर काम हमने देखा एमिनोफाइंग बैक्टीरिया का। सेकेंड टाइप का बैक्टीरिया है that is nitrifying bacteria. अब नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया का काम है ये ऑक्सीडेशन करता है अमोनिया का टू नाइट्रेट। तो यहाँ पर अमोनिया जो है वो कई बार डायरेक्टली यूज नहीं किया जा सकता, नहीं पूरी तरीके से कंज्यूम किया जा सकता, क्योंकि प्लांट्स को सिंपलर फॉर्म चाहिए ताकि वो अपने बॉडी में उसे एब्जॉर्ब कर सकें और उसे यूटिलाइज कर सकें। इसके लिए नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया अमोनिया को फर्दर ब्रेक करता है और फर्दर कन्वर्ट करता है किसमें? नाइट्रेट में। सो अमोनिया का नाइट्रेट में कन्वर्ट होना किस प्रोसेस के थ्रू? ऑक्सीडेशन के थ्रू कहलाता है क्या? नाइट्रीफिकेशन। तो कोई आपसे पूछे नाइट्रिफिकेशन क्या है, तो आप कहेंगे oxidation of ammonia to nitrate is known as nitrification. अब इसके भी दो स्टेप होते हैं। पहले अमोनिया जो होता है वो कन्वर्ट होता है नाइट्राइट में थ्रू ऑक्सीडेशन ऑब्वियसली, और इसको करने के लिए तीन बैक्टीरिया होते हैं जिनका नाम मैं अभी इसमें बता देती हूं। सेकेंड स्टेप में क्या होता है? सेकेंड स्टेप में नाइट्राइट जो है वो कन्वर्ट होता है नाइट्रेट में थ्रू ऑक्सीडेशन ऑब्वियसली, और इसको करने के लिए कौन सा बैक्टीरिया हेल्प करता है? That is Nitrobacter.
ये हो गया सेकेंड टाइप ऑफ बैक्टीरिया। अब हम आते हैं थर्ड टाइप ऑफ बैक्टीरिया में। थर्ड टाइप ऑफ बैक्टीरिया क्या है? Nitrogen fixing bacteria. Nitrogen fixing bacteria का क्या काम होता है? ये डायरेक्टली एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन को फिक्स करता है सॉइल में और डायरेक्टली वो कंज्यूम कर लिया जाता है प्लांट के द्वारा। तो यहाँ पर नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया दो टाइप के होते हैं, एक होता है सिम्बायोटिक नाइट्रोजन फिक्सर एंड दूसरा होता है फ्री लिविंग नाइट्रोजन फिक्सर। अगर हम सिम्बायोटिक नाइट्रोजन फिक्सर की बात करें तो ये किन में पाया जाता है? ये हमें देखने को मिलता है लेग्यूमिनस प्लांट्स में। लेग्यूमिनस प्लांट्स की नोड्यूल्स में हमको ये सिम्बायोटिक नाइट्रोजन फिक्सर मिलते हैं। अब कोई भी लेग्यूमिनस प्लांट को आप देख लीजिए, उनकी रूट्स में आपको कुछ नोड्यूल्स मिलेंगे। अभी नोड्यूल्स क्या होता है? नोड्यूल्स का अगर आप मतलब देखें तो नोड्यूल्स का मतलब होता है एक गांठ। इस गांठ का क्या मतलब है? ये जो बैक्टीरिया होते हैं ये इन नोड्यूल्स में पाए जाते हैं और इनको ग्रो होने के लिए जितना भी कार्बन कंपाउंड की जरूरत पड़ती है वो प्लांट इनको सप्लाई करता है। अब प्लांट इनको सप्लाई क्यों करता है? क्योंकि बदले में ये बैक्टीरिया जो है इस प्लांट को नाइट्रोजन अवेलेबल कराते हैं। अब इससे क्या हुआ, एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बना। सिम्बायोटिक रिलेशनशिप का क्या मतलब होता है? सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में जो दो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो आपस में एक दूसरे को बेनिफिट करते हैं, इसको भी बेनिफिट होगा और इसको भी बेनिफिट होगा, तो उस रिलेशनशिप को हम लोग कहते हैं सिम्बायोटिक रिलेशनशिप। तो यहाँ पर सिम्बायोटिक नाइट्रोजन फिक्सर है, इसका मतलब प्लांट का भी बेनिफिट हो रहा है और बैक्टीरिया का भी बेनिफिट हो रहा है। नाउ अगर हम देखें लेग्यूमिनस प्लांट्स जो हैं वो काफी जगह इस्तेमाल होते हैं to maintain the nitrogen in soil. मतलब किसी भी एरिया में अगर आप क्रॉप फील्ड की बात करें वहां पर नाइट्रोजन की अवेलेबिलिटी कम हो गई है तो एज अ क्रॉप रोटेशन के थ्रू हम लोग लेग्यूमिनस प्लांट्स को बनाते हैं, लगा देते हैं वहां पर, जिससे क्या होता है बाकी जो वहां पर पहले क्रॉप उग रही थी उससे ज्यादा ये यील्ड देगा, पहला बेनिफिट। एंड दूसरा बेनिफिट है कि वो सॉइल में जो नाइट्रोजन की अवेलेबिलिटी है उसको इंक्रीज कर देता है विदाउट एनी एक्सटर्नल इफेक्ट। मतलब फर्टिलाइजर की जरूरत नहीं पड़ी आपको, आपको मैन्योर की जरूरत नहीं पड़ी, नेचुरली वहां पर नाइट्रोजन की अवेलेबिलिटी ज्यादा हो गई है। तो यहाँ पर जो बैक्टीरिया है वो रूट में आखिर एंटर कैसे करते हैं? ये जो बैक्टीरिया है वो रूट के कॉर्टेक्स सेल में जाके डिवाइड होना चालू कर देते हैं। अगर यहाँ पर कॉर्टेक्स सेल है तो ये बैक्टीरिया यहाँ जाएगा और डिवाइड होना चालू कर देगा। अब ये मल्टीप्लाई होते हैं और यहाँ पर एक आपको नोड्यूल टाइप का दिखाई देता है। अब जो ये प्लांट है उसको सारी नाइट्रोजन की चीज देता है और बदले में प्लांट जो है वो उसको सारे न्यूट्रिएंट सप्लाई करता है जो कि उस बैक्टीरिया को चाहिए ग्रो होने के लिए। क्योंकि शुरुआत में जब ये यंग होते हैं, जब ये नोड्यूल्स यंग होते हैं तो ये नाइट्रोजन फिक्सेशन नहीं करते हैं।
ये क्या करते हैं, ये सिर्फ अभी ग्रो हो रहे होते हैं और अपने आप को प्रिपेयर कर रहे होते हैं मैच्योरिटी के लिए, लेकिन अभी ये यहाँ पर ग्रो नहीं हुए होते, इसलिए नाइट्रोजन फिक्सेशन नहीं करते, लेकिन तब भी प्लांट इनको सप्लाई करता है न्यूट्रिएंट ताकि इन फ्यूचर वो उसको नाइट्रोजन दे सकें। तो जब ये यंग होते हैं तब इनका कलर व्हाइट और ग्रे टाइप का होता है, लेकिन जैसे ही ये मैच्योर हो जाते हैं इन नोड्यूल्स का कलर कन्वर्ट हो जाता है किसमें, रेड में। रेड ऑरेंज कलर के ये हमें नोड्यूल्स दिखते हैं जब ये मैच्योर हो जाते हैं। तो कोई भी नाइट्रोजनस प्लांट का नोड्यूल जो है वो नाइट्रोजन फिक्सिंग कर रहा है कि नहीं कर रहा है, इसका पता कैसे लगाएंगे? अगर जो nodule red and orange colour के हैं तो वो नाइट्रोजन फिक्सिंग कर रहे हैं, और अगर जो वो ग्रीन कलर के हैं, व्हाइट कलर के हैं, ग्रे कलर के हैं तो वो नहीं कर रहे हैं। अब ग्रीन की बात कहाँ से आई? जब इन नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया नोड्यूल्स जो हैं वो काम करना बंद कर देते हैं और नाइट्रोजन फिक्सेशन नहीं करते हैं तो वो टर्न किस में हो जाते हैं, ग्रीन कलर में। अब ये रेड ग्रीन का जो कलर कन्वर्जन है वो किसकी वजह से होता है, उसे कहते हैं हम लेग हीमोग्लोबिन। जो है वो उसे कलर देता है रेड वाला। इसके अलावा जो नोड्यूल्स हैं वो अब उसके एंटायर सीजन में, मतलब प्लांट के जितना भी सीजन है उसमें वो नाइट्रोजन फिक्शन करते हैं, लेकिन जब तक उनके लिए फेवरेबल कंडीशन है। अगर उनके लिए फेवरेबल कंडीशन नहीं है तो वो काम करना बंद कर देते हैं और इसीलिए वो जो है वो ग्रीन कलर में कन्वर्ट हो जाते हैं। और हम ऐसा भी कह सकते हैं कि प्लांट उन्हें बोल देता है अब हमारा काम नहीं है, अब आप हमारे किसी काम के नहीं हो, तो हम आपको ग्रीन कलर में कन्वर्ट कर दे रहे हैं। Nitrogenase is a kind of symbiotic nitrogen fixer. Nitrogenase जो है वो डायरेक्टली एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को कन्वर्ट करता है इन अमोनिया। वैसे तो नॉर्मली ये माइक्रोब्स जो हैं वो एरोबिक इन नेचर होते हैं, मतलब इनको ऑक्सीजन चाहिए होती है, लेकिन जब ये नोड्यूल्स फॉर्मेशन कर लेते हैं और नाइट्रोजन फिक्सेशन के फॉर्म में जाते हैं तब ये एनएरोबिक में कन्वर्ट हो जाते हैं। मतलब अगर ये फ्री लिविंग है तो ये एरोबिक है, और अगर ये नाइट्रोजन फिक्सेशन करने लगते हैं सिम्बियोटिक रिलेशनशिप में तो ये एनएरोबिक बन जाते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं फ्री लिविंग नाइट्रोजन फिक्सर की। अब फ्री लिविंग नाइट्रोजन फिक्सर क्या होता है? ये एक ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो कि सॉइल में फ्रीली घूम रहे होते हैं आराम से, इनको किसी से मतलब नहीं है। ये क्या करते हैं, ये एरोबिक फॉर्म में होते हैं, मतलब इनको ऑक्सीजन की जरूरत होती है, एंड ये क्या करते हैं, अमोनिया बनाते हैं, अमोनिया को रखते हैं एज अ नाइट्रोजन सोर्स। ये डायरेक्टली नाइट्रोजन को फिक्स नहीं करते हैं अगर अमोनिया पहले से ही सॉइल में प्रेजेंट है। तो हम इसको इस तरीके से देख सकते हैं, अगर सॉइल में बहुत ज्यादा अमोनिया है तो ये नाइट्रोजन को फिक्स नहीं करेंगे, अगर सॉइल में अमोनिया की कमी हो जाती है तो ये इसे फिक्स करेंगे। तो यहाँ पर हम इसको As a sink and source की तरीके से देख सकते हैं। मतलब जहां कमी है वहां पर ये लोग काम करेंगे, जहां कमी नहीं है, अगर बहुत ज्यादा सोर्स है अमोनिया का तो ये काम नहीं करेंगे। सो ये हमारा हो गया है अभी क्वेश्चन नंबर 1। इसके आगे हम बढ़ेंगे question number 2, that is algae as a bio indicator. वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। So keep watching, thank you so much.